Hello guys and welcome back to Study Adda 22। आज हम लोग The Insolvency and bankruptcy code को पढ़ेंगे। इसमें एक टॉपिक आता है Secured creditors और unsecured creditors. तो हम लोग Secured creditors को पढ़ेंगे। Insolvency and bankruptcy code के लिए बहुत लोगों ने बोला कि बुक्स कौन सा प्रीफर करूं, तो आप उसके लिए ये बुक अवतार सिंह का लॉ ऑफ इंसॉल्वेंसी ये प्रीफर कर सकते हैं, बढ़िया बुक है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने वीडियोस को। सबसे पहले The Insolvency and bankruptcy code में हम लोग जानते हैं creditors किसको कहते हैं। Creditors किसको कहेंगे? तो creditors are individuals, people और other entities, that is organisation, government body etc that has provide good services और monetary loan to debtor. Creditors क्या होते हैं? कोई इंडिविजुअल भी हो सकता है, कोई पीपल हो सकता है या कोई entities हो सकता है, या जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन हो गया, गवर्नमेंट बॉडीज हो गया, ठीक है, बैंक्स हो गए, ठीक है। तो वो क्या करते हैं कि गुड्स, सर्विसेज या फिर मॉनेटरी लोन, ठीक है, ऋण, एक तरह से कहें ऋण, ठीक है, वो प्रोवाइड करते हैं debtors को, ठीक है। Section 2A defines creditor under provincial insolvency act. Section 2A किसका? Provincial insolvency act का क्या डिफाइन करता है? The word creditors includes a decree holder, debts includes a judgment debts and debtor includes a judgment debtor. क्या बोल रहा है कि the word creditor, जो इंसॉल्व ये provincial insolvency act है उसमें जो creditor वर्ड है उसका क्या मतलब है कि वो डिक्री होल्डर को इंक्लूड करता है, डेप्ट है जो वो जजमेंट डेप्ट को इंक्लूड करता है और debtor जजमेंट डेप्ट को इंक्लूड करता है, ठीक है। अब क्या है, the term creditor has been defined under section 210 of the Insolvency and bankruptcy code 2016। उसका क्या मतलब है? 2016 में जैसा कि हम जान सकते हैं अपने IBC को, Insolvency and bankruptcy code को हम लोग ने न्यू फॉर्मेट आया, उसमें क्या लिखा है? A person to whom a debt is owned. क्या कह रहा है? Creditor किसको कहते हैं? Creditor उस व्यक्ति को कहते हैं जिससे डेप्ट लिया जाता है, ठीक है। A debt refers to the liability or an obligation in respect of claim. Debts का मतलब क्या होता है कि एक ऐसा लायबिलिटी और एक ऑब्लिगेशंस जो कि क्लेम करने के लिए लिया जाता है, due for any person. Clear है?
तो ये creditors का मतलब था। सिंपल सा creditors का मतलब क्या होता है, जो भैया पैसा देता है, ठीक है, गुड्स एंड सर्विस प्रोवाइड करता है, वो creditor. एक अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट होंगे तो आप गोल्डन रूल पढ़े होंगे। क्या पढ़े थे? Debit the receiver, credit the giver. Debit जो लेने वाला और credit देने वाला। क्लियर है? अब हम लोग जानते हैं Secured creditors का मतलब क्या होता है, ठीक है। A secured creditors refers to a financial institution that lends money to the debtor by taking collateral as security. It's act as a safeguard in the case of default by selling the collateral security. क्या बोल रहा? Secured creditor कौन होता है? तो Secured creditor एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होता है या फिर कुछ entities हो सकते हैं या कोई इंडिविजुअल हो सकता है जो कि अपना पैसा, ठीक है, किसी debtor को देता है, ठीक है, उसके बदले उससे क्या लेता है? Collateral लेता है एज security. फॉर एग्जाम्पल, राम ने श्याम को पैसा देने के लिए कहा, यानी फॉर, अ, माने तो श्याम ने राम से पैसा मांगा, ठीक है, तो राम ने क्या कहा कि भैया मैं तुमको पैसा तो दूंगा बट उसके बदले कुछ सिक्योरिटीज मुझे चाहिए, ठीक है, अगर तुम मेरा पैसा लेके भाग गए तब हम क्या करेंगे। तो वही हो गया Secured creditors. मतलब क्या हुआ कि एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, entities या इंडिविजुअल जो कि अपना पैसा debtors को देता है, ब-, उसके बदले में क्या लेता है? Collateral as security. In the it act as a safeguard. जो सिक्योरिटीज वो लेता है वो क्या, किस तरह का कार्य करता है? एक सेफगार्ड का काम करता है इन केस ऑफ डिफॉल्ट, ठीक है, इन केस ऑफ डिफॉल्ट अगर वो पैसा नहीं देगा तो वहां पे एक सेफगार्ड का काम करेगा। तो जो creditor है वो क्या कर सकता है भाई, जो भी security एज ए collateral लिया है उसको सेल कर सकता है, ठीक है, अपना पैसा निकालने के लिए क्या करेगा, उसको प्रॉपर्टी को सेल कर देगा। In other word, a secure creditor is one who hold someone security for a debt such a pledge, mortgage, charge और लीन। तो वही सेम बात है कि Secured creditor किसको कहेंगे, जो कि security लेता हो डेप्ट के बदले में, ठीक है, और वो security कैसा हो सकता है, या तो प्लेज हो सकता है, मॉर्गेज हो सकता है, चार्ज हो सकता है, लीन हो सकता है, ठीक है। The secured, the term secured creditor has been defined under section 2E of Provincial Insolvency Act. 2E में क्या डिफाइन, किसके डिफाइन किया है? Provincial Insolvency Act में Secured creditor को डिफाइन किया गया है। क्या कहता है? Secured creditor means a person holding mortgage, charge और lien on the property. Secured Creditor मतलब क्या होता है? वैसा व्यक्ति जो कि होल्ड करता है कि क्याची क्याची मॉर्टगेज, चार्ज और लीन किसी भी प्रॉपर्टी पे ऑफ द debtor. Debtor के किसी भी प्रॉपर्टी का मॉर्टगेज, चार्ज और लीन को होल्ड करता है वो Secured creditor कहलाता है। और any part of it as a security, और या तो कुछ भी एज ए security के तौर पे due to him for the debtor. Clear है? अरे सिंपल सी बात कह रही है कि Secured creditor एक ऐसा व्यक्ति होता है जो कि debtors के प्रॉपर्टी का होल्ड करता है, मॉर्टगेज, चार्ज, लीन, ठीक है, और any part of it as a security for डेप्ट। क्लियर होना चाहिए। चलिए, Secured creditor में भी क्लासिफाइड एज फुल्ली और पार्टली सिक्योर्ड। क्या बोल रहा है? Secured creditor जो है वो दो तरीके से क्लासिफाइड है। क्याची क्याची? फुल्ली Secured creditors और partly secured creditors. Fully secured creditors का मतलब कि भैया हम तुमको दिए एक लाख रुपया का लोन और मेरे पास security जमा है एक लाख बीस हजार का, ये क्या हुआ है? फुल्ली सिक्योर्ड। क्या बोल रहा है? The value of security offer to them would be more than the amount due. Clear है? अब पार्टली सिक्योर्ड क्या कहता है कि भैया हम तुमको प्रॉपर्टी दिए, अमाउंट दिए एक लाख का और मेरे पास security जमा है अस्सी हजार रुपया, तो क्या है? हम पार्टली सिक्योर्ड हैं, अर्थात कि कम सिक्योर्ड है। The value of security offer to them could be less than the amount due to them. ठीक है, अब एक्सप्लेनेशन में और क्लियर से समझेंगे। एक्सप्लेनेशन में क्या कहता है? A secured creditors refers to a type of creditor that provides a loan to debtors after pleading it assets as a collateral for loan. Secured creditors किसको कहेंगे कि भैया जो creditor को, अ, ऐसा creditor जो कि debtors को लोन देता है, कुछ एसेट्स उसका रख के as a collateral for the loan. The creditors get legally enforceable right to sell the collateral to get the full amount. जो creditor होता है उसको क्या होता है? लीगली राइट हो जाता है, ठीक है, इन्फोर्सिएबल राइट्स हो जाता है, लीगली इन्फोर्सिएबल राइट्स होता है कि अगर भैया जो debtors को हमने पैसा दिया वो पैसे लेके भाग जाता है, ठीक है, तो हम मेरे पास उसका राइट्स है कि मैं उसका प्रॉपर्टी को क्या करूं, बेच दूं, बेच के क्या करूं, अपना अमाउंट निकाल लूं उससे, ठीक है। The collateral loan is a protection shield. Collateral loan जो है एक तरह का प्रोटेक्शन शील्ड है।
For the loan of creditor that it gives to an individual or business. ठीक है, It is so because if the individual or firm default on loan under collateral, the lender can use the legal rights. They can approach the courts to auction the property and gets its money back due to the loan. क्या बोल रहा है कि एक तरह का प्रोटेक्शन शील्ड है, अगर जब कोई इंडिविजुअल और फर्म अपना पैसा देने से इनकार कर देता है, ठीक है, या फिर नहीं दे पाता है, उस केस पे क्या होता है, जो lender है, देने वाला है, अर्थात Secured creditors, उसके पास लीगल राइट्स है, वो कोर्ट को अप्रोच कर सकता है और जो प्रॉपर्टी उसके पास जमा है एज ए security, उसका ऑक्शन करा के अपना मनी को वापस ले सकता है। In the case of bankruptcy of business और इंडिविजुअल, जब वो दिवालिया हो जाता है कोई भी फर्म या individual, the secured lender having collateral property get the first right of claim to sale of the property and close the loan. तो जो Secured creditors होते हैं, lender होते हैं, जिसके पास collateral प्रॉपर्टी होता है, उसके पास पहला अधिकार है, फर्स्ट राइट, कि वो प्रॉपर्टी को बेच करके अपना लोन को क्लियर कर ले। अब इसका बेस्ट एग्जांपल है बैंक लोन, मॉर्गेज लोन। देखते हैं ना बैंक में कैसे लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, अप्रूव्ड सिक्योरिटीज के अनुसार लोन प्रोवाइड करता है, ठीक है। आप पहले जाइएगा लोन लेने तो आपको डायरेक्ट नहीं ना देगा, उसके बदले बोलेगा कि कुछ सिक्योरिटीज आप जमा कीजिए बैंक में, उसके बाद आपको लोन देंगे। तो वो एक तरह का क्या बता रहा है, Secured creditors. बैंक यहाँ क्या काम कर रहा है, Secured creditors का काम कर रहा है। अब कभी-कभी क्वेश्चन पूछ देता है कि unsecured creditors किसको कहते हैं, तो under this type the creditor provides a loan to the debtors without any security और collateral. इस तरह के unsecured creditors में क्या होता है, जो debtors होता है, creditors होता है, वो debtor को बिना कोई security और collateral के ही लोन प्रोवाइड कर देती है। यहाँ पे देखा जाता है कि जो है जल्दी ये किसको दिया जाता है, तो जो सैलरी अकाउंट होल्डर होते हैं ना, उसको unsecured creditor दिया जाता है, मतलब ऐसे ही पैसा दे दिया जाता है, जानते हैं कि सैलरी है कहाँ भागेगा, ठीक है, या फिर उसका credit स्कोर अच्छा हो, सीबी अच्छा हो, ठीक है, ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा हो, तो उसको unsecured creditor. यहाँ पे क्या होता है, बिना कोई collateral या security के ही उसको पैसा दे दी जाती है। तो ये था Secured creditors के बारे में। अब दूसरा वीडियो मैं बनाऊंगा ऑफिशियल असाइनी के ऊपर। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स तो जरूर ही करें कैसा लगा वीडियो, और शेयर जरूर करें विथ फ्रेंड्स। Thanking you.